दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप पता कर सकते हो कि आपका instagram account किस किस phone में login किया हुआ है, किस किस लैपटॉप में login किया हुआ है। हो सकता है आपका instagram account किसी दूसरे के भी phone में login किया हुआ हो, दूसरे के भी लैपटॉप में login किया हुआ हो, और कैसे आपको दूसरे के phone से अपने instagram account को अपने phone से ही लॉग आउट करना है, रिमूव करना है, हटाना है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अभी आप देख सकते हो ये मेरा फ़ोन है जिसमें कि मेरा instagram account login किया हुआ है। वैसे ये भी मेरा ही फ़ोन है, लेकिन मान लो ये किसी दूसरे का फ़ोन है, उसमें भी मेरा ये instagram account login किया हुआ है। तो मैं अपने फ़ोन से इस फ़ोन से इस फ़ोन में login instagram account को कैसे रिमूव कर सकता हूँ और कैसे आपको पता करना है कि किस किस और भी मोबाइल में, लैपटॉप में आपका instagram account login किया हुआ है। तो इसे जानने के लिए आप instagram प्रोफाइल ओपन कर लोगे इस तरीके से। instagram प्रोफाइल ओपन करने के बाद अपने प्रोफाइल में आने के बाद यहाँ पे ये थ्री लाइन दिखाई देता है, इस पर टैप करना है। इस पर टैप करने के बाद अकाउंट सेंटर में आ जाना है। अकाउंट सेंटर में आने के बाद यहाँ पे आप नीचे की तरफ स्क्रॉल करोगे तो अकाउंट सेटिंग दिखाई देगा। अकाउंट सेटिंग में पहला ऑप्शन मिलता है पासवर्ड एंड सिक्योरिटी, इस पर टैप करना है। पासवर्ड एंड सिक्योरिटी में आने के बाद सिक्योरिटी चेकइंस में पहला ऑप्शन मिलता है where you are logged in, इस पर टैप करना है। अब यहाँ पे अपने instagram प्रोफाइल को सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पे आपको दिख जाएगा उन सारे डिवाइसेस का लिस्ट जहाँ पे आपका instagram account login किया हुआ है। एग्जाम्पल के लिए मान लो ये किसी और का मोबाइल है, इसमें भी मेरा instagram account login किया हुआ है। तो अब मैं अपने ही फ़ोन से लॉग आउट कर सकता हूँ। तो ये है Redmi Note 9 और ये मेरा Redmi Note 9 device है, दूसरा डिवाइस जिसमें कि instagram account login किया हुआ है। अब मैं यहाँ पे select to log out devices इस पर टैप करूंगा और यहाँ पे मैं इस डिवाइस को सेलेक्ट कर लूंगा, इसका नाम, और लॉग आउट पे टैप करना है, अगेन लॉग आउट पे टैप करना है। जैसे ही मैं लॉग आउट पे टैप करता हूँ और यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ, देख सकते हो एरर आ जाता है, यानी कि इससे लॉग आउट हो चुका है और इस मोबाइल में जो दूसरा instagram account login था वो ओपन हो गया। तो इस तरीके से आप भी अपने instagram account को दूसरे के डिवाइसेस से लॉग आउट कर सकते हो, रिमूव कर सकते हो और पता कर सकते हो कि किस किस डिवाइस में, किस किस मोबाइल में आपका instagram account चल रहा है, login है।